हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel profit study में। तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं Railway Apprentice 2024 सेशन के अंतर्गत। आप सभी को पता है कि बहुत सारे रेलवे के डिवीजन, क्लस्टर, वर्कशॉप, यूनिट के तरफ से रेलवे एक्ट अप्रेंटिस भर्ती का नोटिफिकेशन जारी हो गया था, जिसमें जो जो कट ऑफ को क्वालिफाई कर पाए स्टूडेंट उनका Selection हो गया, उनका Merit List में नाम आ गया, उनका ज्वाइनिंग हो गया, ठीक है। और अगर कट ऑफ कुछ कम गया, सीट खाली रह गया तो सेकेंड डीवी आया, कहीं का थर्ड डीवी तक का भी आपको अपडेट देखने को मिला। बाकी जिसका कट ऑफ कम था उनको यहाँ पे कहीं भी Merit List में शामिल नहीं किया गया, जिनका Selection नहीं हुआ। वैसे कैंडिडेट बहुत परेशान है कि सर हमारा Selection नहीं हो पा रहा, उन सभी छात्रों के लिए एक अच्छी अपडेट निकल के आ रही है जो हम आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं। अगर आपका Merit List में नाम नहीं है, ध्यान से सुनिएगा, अंतिम अवसर है आपके पास। और ये रेलवे की सिर्फ एक ही डिवीजन आपको ऐसा ऑफर देता है, बाकी कहीं भी आपको इस तरह का अपॉर्चुनिटी नहीं मिलता है। अगर आपका Merit List में नाम नहीं आ रहा और आपका कम परसेंटेज है, अगर आप रेलवे से अप्रेंटिस करने के लिए इच्छुक हैं तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा, इसकी बिल्कुल भी नहीं करना है। जिनका Railway Apprentice Merit List में नाम नहीं आया है उनके लिए शानदार मौका है Railway Apprentice ज्वाइन करने का। कैसे क्या करना है वो सारा कुछ हम आज के इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। इससे पहले जितने कैंडिडेट चैनल पे फर्स्ट टाइम है सब्सक्राइब नहीं किए, फटाफट करके सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि रेलवे भर्ती से जुड़े हुए पल पल का अपडेट आप लोगों को मिलती रहे। आप सभी साथी को पता है कि ऑल ओवर इंडिया में से आपका एनसीआर सोलह सौ संतानवे पोस्ट भी एक्ट अप्रेंटिस भर्ती का नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन उनमें से एक आता है। बाकी भी बहुत सारे डिवीजन का आए थे, परंतु अभी हम बात करेंगे एनसीआर के ऊपर, जिसमें सोलह सौ संतानवे पोस्ट का एक्ट अप्रेंटिस भर्ती निकाला गया था। इसमें ऑलरेडी आपका फर्स्ट राउंड का डीवी हो गया, सेकेंड राउंड का डीवी हो गया और थर्ड राउंड का डीवी का अपडेट आ गया, जिसके बारे में हम पिछली वीडियो में बात कर चुके हैं। तो इसमें थर्ड डीवी से रिलेटेड कुछ भी नहीं बात करेंगे। इसमें जो आपका विलिंगनेस है, विलिंगनेस लेटर के ऊपर बात करेंगे कि कैसे करके आपको आवेदन करना है जिसका Merit List में नाम नहीं आ रहा उसके लिए, ठीक है। तो ये आपका एनसीआर की तरफ से आपको गोल्डन अपॉर्चुनिटी मिल रहा है, अच्छा मौका मिल रहा है। ऐसा अपॉर्चुनिटी अदर रेलवे के डिवीजन में नहीं दिया जाता है, ठीक है। तो ये आपका अपडेट आया है रेल भर्ती प्रकोष्ठ उत्तर मध्य रेलवे प्रयागराज की तरफ से आवश्यक सूचना में एक्ट अप्रेंटिस जोनल नोटिफिकेशन संख्या एक ऑब्लिक दो हज़ार तेईस के अंतर्गत प्रशिक्षुओं के संबंध के प्रशिक्षण के संबंध में यहाँ पे सिंपल यही बताया गया है कि प्रथम चरण और द्वितीय चरण में डीबी हुआ, ठीक है, कैंडिडेट को ज्वाइनिंग के लिए बुलाया गया, फिर भी यहाँ पे सीट फुलफिल नहीं हुआ, जिसके कारण यहाँ पे तृतीय स्तर का थर्ड राउंड का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चल रहा है, जिसमें थर्ड राउंड का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का जो पूरा शेड्यूल है यहाँ पे जारी हो गया कि बाईस तारीख को आपका थर्ड राउंड का डीबी होगा, जिसमें एक कैंडिडेट को शामिल किया गया। कितना? 123 कैंडिडेट को। Merit List आपको आजकल में Merit List देखने को मिल जाएगा, और नहीं तो आप उम्मीद कर सकते हो कि आपको जो Merit List है वो आपको Merit List 20 के 20 तारीख के आसपास आपको Merit List देखने को मिल सकता है, ठीक है, क्योंकि आपका 22 से 22 से शुरू है ना, तो 20 से पहले ही आ जाएगा आपको, हो सके आजकल में ही आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है, तो ज़्यादा समय आपका नहीं लगेगा। अब मान लीजिए जिसको लग रहा है कि मेरा थर्ड Merit List में भी नाम नहीं आ पाएगा, उन सभी साथियों को क्या करना है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक नोट करके आप लोगों के लिए बताया गया है। क्या बोला गया है, परफॉर्मा वगैरह सब कुछ बताएंगे, पहले समझ लीजिए। उपरोक्त के अतिरिक्त अन्य उपयुक्त अभ्यर्थी को निर्देशित किया जाता है कि वे दिनांक 17/5/2024 को शाम 6 बजे तक email ID N C R dot R R C P R Y J at the rate Gmail dot com में अपना संपत्ति पत्र, जिसे विलिंगनेस लेटर कहा जाता है, भेज सकते हैं। संपत्ति पत्र मंगाया जाना यह संकेत नहीं करता है कि संबंधित अभ्यर्थी का नाम चयनित सूची में होगा। किसी भी चरण में आवश्यक अर्हताओं को पूरा न करने वाले अभ्यर्थी को अभ्यर्थता रद्द कर दी जाएगी। तो सिंपल आपको यही बताया गया है। अब बहुत सारे साथी ये नहीं समझ पाएंगे कि सर ये विलिंगनेस लेटर है क्या। देखिए, एनसीआर आपको एक सुविधा आप लोगों के लिए यहाँ पे उपलब्ध कराता है कि जिन भी साथियों का Merit List में नाम नहीं आ पा रहा, फर्स्ट हो गया, सेकंड हो गया, थर्ड हो गया, उनके लिए यहाँ पे एक ऑप्शन आता है कि आपसे रेलवे खुद डिटेल मांगता है कि जो भी साथी Railway Apprentice करना चाहता है एनसीआर में, परंतु एक कंडीशन है कि आप एनसीआर में फॉर्म अप्लाई किए होंगे तो ही आप विलिंगनेस लेटर का प्रयोग कर सकते हैं। अगर आप एनसीआर प्रयागराज में फॉर्म अप्लाई नहीं किए हैं तो आप विलिंगनेस लेटर का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो एनसीआर आपको ये अधिकार देता है कि अगर आप Railway Apprentice करने के लिए इच्छुक हैं और अगर आपने एनसीआर में आवेदन किया है, अगर आपका नाम नहीं आया फर्स्ट में, सेकंड में, थर्ड में, तो आप अपना पूरा डिटेल रेलवे को मेल के थ्रू भेजिए। मेल आईडी क्या है, तो मेल आईडी देख लीजिए, ये आपका मेल आईडी है, ठीक है, ध्यान से समझ लीजिए, ये आपका मेल आईडी है N C R dot R R C P R Y J at the rate Gmail dot com. Mail I D को सही से नोट कर लीजिएगा, नहीं तो फिर बाद में आपको परेशानी होगा, पता चला आप मेल भेज दिए और सही से मेल आईडी नहीं डाले तो मेल कहीं और पहुंच गया, उसके बाद आपको दिक्कत हो जाएगा, ठीक है। बाकी ये जो सारा डिटेल है आपको टेलीग्राम में टेलीग्राम में देखने को मिल जाएगा। तो जितने भी साथी अभी तक टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किए हैं, सभी साथी टेलीग्राम में जरूर से जरूर कनेक्ट हो जाएगा, ताकि रेलवे से रिलेटेड जो भी अपडेट आता है, चाहे ALP, technician, RPF SI constable, अभी आप लोगों को पता है ग्रुप डी का नोटिफिकेशन आने वाला, आइसोलेटेड मिनिस्टेरियल का नोटिफिकेशन आने वाला, एनटीपीसी जूनियर इंजीनियर, तमाम तरह का जो भी रेलवे अपडेट आता है, चाहे हम एनटीपीसी का हो गया, कट ऑफ हो गया, डीवी हो गया, फाइनल Merit List हो गया, Merit List हो गया, सबका पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगा, तो सबसे पहले आपको अपडेट मिल जाता है Profit study का ऑफिशियल टेलीग्राम में। टेलीग्राम में जाकर सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं, नहीं तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, सिंपल क्लिक में आप जाके मैं यहाँ पे ज्वाइन हो जाइएगा। अब बात करते हैं कि जो आप विलिंगनेस लेटर जो आपको भेजना है उसका परफॉर्मा क्या है। उसका परफॉर्मा भी आप लोगों के लिए यहाँ पे बनाया गया है, क्योंकि रेलवे इसका कोई भी परफॉर्मा आप लोगों को नहीं देता है।
देखिए ये पूरा परफॉर्मा है और इसी परफॉर्मा में आपको देखिए क्या करना है, सिंपल सबने मैं आपको बता दे रहे हैं। ये जो परफॉर्मा आप देख रहे हो ना, ये परफॉर्मा सबसे पहले इसको आपको प्रिंट करवा लेना है। आपका सवाल होगा सर ये मिलेगा कहाँ, तो हमने आपको थोड़ी देर पहले बताया टेलीग्राम कैसे ज्वाइन करना है। टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा, टेलीग्राम में ये अपलोड हो जाएगा। ठीक है, पहला आपका जो डाउट है वो दूर हो गया। उसके बाद आपको इसे प्रिंट करा लेना है, सेम टू सेम आपको प्रिंट करवा लेना है। दस रुपये प्रिंट कराने में आपका लगेगा। उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको ये सब सारा डिटेल भरना है। जैसे यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन नंबर भर देना है। जब आप फॉर्म अप्लाई किए होंगे तो आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर मिला होगा, वो यहाँ पे आपको डाल देना है। अपना नाम लिख देना है, यहाँ पे फादर नेम आपको लिख देना है, डेट ऑफ बर्थ लिख देना है, ट्रेड मेंशन कर देना है, हाई टेंथ में कितना परसेंटेज था वो लिख देना है, आईटीआई में कितना परसेंटेज था वो मेंशन कर देना है। टेंथ और आईटीआई के एवरेज कितना बढ़ रहा है, एवरेज कैसे निकालिएगा, टेंथ प्लस आईटीआई का मार्क्स को जोड़कर दो से डिवाइड देके एवरेज निकाल दीजिएगा। और आपका कैटेगरी कौन सा है, unreserved, OBC, ST, SC, EW, जिस जो भी कैटेगरी होगा वो कैटेगरी आपको यहाँ पे मेंशन कर देना है। याद रखिएगा कि वही कैटेगरी मेंशन करिएगा जो फॉर्म आप अप्लाई करते टाइम वहां पे दिए थे। ठीक है, इसको भरने के बाद आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे अपना साइन कर देना है। ठीक है, यहाँ पे आपको अपना साइन कर देना है। साइन करने के बाद आपको क्या करना है, इसको मोबाइल से स्कैन कर लेना है, इसका पीडीएफ बना लेना है। और पीडीएफ बनाने के बाद ये जो मेल आईडी देख रहे हो ना, देखिए ये जो मेल आईडी देख रहे हो, पीडीएफ बनाने के बाद आपको पूरा पीडीएफ को इस मेल आईडी पर मेल कर देना है। बस इतना काम करना है। अगर आप कटअप को क्वालिफाई करोगे तो आपका जो थर्ड राउंड होगा उसमें आपको डीवी के लिए बुला लिया जाएगा। ठीक है, अभी तो देखिए 123 कैंडिडेट को यहाँ पे शॉर्टलिस्टेड किया गया है। ठीक है, उसमें नहीं, आने वाला टाइम में आपको बुला लिया जाएगा। और हो सके तो आप 17 तारीख तक डेटा भेज दीजिएगा शाम के 6 बजे तक, तो जो लिस्ट आएगा हो सके उसमें भी आपको नाम देखने को मिल सकता है। तो सिंपल सा आपको ये काम कर लेना है। जिसका भी Selection नहीं हो रहा उनके लिए अचूक उपाय हम बता चुके हैं। ठीक है, बाकी जैसे जैसे रेलवे की तरफ से अपडेट आते रहेगा हम आपको अपडेट करते रहेंगे। और उम्मीद है कि आजकल में आपका Merit List देखने को मिल जाएगा। हमको जहां तक लगता है या तो सत्रह या तो अट्ठारह तक आपका Merit List यहाँ पे रिलीज होने का संभावना है पूरा। ठीक है, अट्ठारह तक रिलीज होने का पूरा संभावना है एनसीआर का थर्ड Merit List. बाकी इसी तरह का लेटेस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट पाने के लिए फटाफट करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज के लिए इतना ही, फिर से मिलेंगे आपसे नई भर्ती नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।